तो आज का जो टॉपिक था ABC of English grammar, थोड़ा टॉपिक देखकर अजीब सा लगा होगा कई बच्चों की हम क्या लिखाए हुए हैं। वास्तव में हमने आपको बताया भी कि एबीसी एक फ्रेज होता है। जैसे कि हम कभी-कभी किसी को कह सकते हैं कि किसी का बेस बहुत कमज़ोर है तो उसको कह सकते हैं कि he doesn't know even the ABC of that particular subject, कोई भी चीज़ का एबीसी नहीं पता है उसे, ठीक है। तो यहाँ पर एबीसी का मतलब इतना जान लीजिए, यदि आप हिंदी में इसका हेडिंग समझना चाहते हैं तो इसका मतलब हो गया कि अंग्रेजी व्याकरण का प्रारंभिक ज्ञान, जो कि इसके बिना हम आगे बढ़ेंगे नहीं, क्योंकि ये सब यदि नहीं समझेंगे तो फिर पार्ट्स ऑफ स्पीच समझ में नहीं आएगा, तो उसके लिए ये जानना जरूरी है। तो कुछ चार पांच टर्म्स हमने लिखा है, बस उसी को हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहला था अल्फ़ाबेट। हमने आपको इसको लेकर बताया कि इससे जुड़े कुछ भ्रम भी हैं जो कि अक्सर पूछ लिए जाते हैं कि नहीं अल्फ़ाबेट्स कितने होते हैं बताओ, लेकिन अल्फ़ाबेट वास्तव में एक ही होता है, जो कि कोई भी भाषा में, चाहे चाइना क्यों नहीं, चाइना की भाषा क्यों नहीं हो, वो एक ही होती है अल्फ़ाबेट। हालांकि चाइना भाषा में लगभग ढाई सौ लेटर्स हैं, आपको आश्चर्य होगा जानकर। अलग-अलग भाषाओं में संख्या इसकी अलग-अलग होती है, रशियन में अलग होगा, जर्मन में अलग होगा, सब भाषा का अलग-अलग अल्फ़ाबेट होता है, लेकिन होता एक ही है, ठीक है। तो an alphabet is a set of written letters, यानी रिटन लेटर्स के सेट को ही, और जो कि यहाँ पर थोड़ा सा हम भूल गए हैं, यहाँ पर इन ए प्रॉपर ऑर्डर ये भी कह सकते हैं, इन ए प्रॉपर ऑर्डर, एक सही क्रम में किसी भी भाषा में जो लिखा गया एक लेटर का जो सेट होता है उसी को हम लोग कहेंगे अल्फाबेट, ठीक है। और दूसरा देखिए, हिंदी में यदि आप इसका समझना चाह रहे हैं तो वर्णों या अक्षरों के सुव्यवस्थित समूह को, सुव्यवस्थित मतलब जो अच्छे ढंग से और व्यवस्थित हो, शुरू में क्या है, अंत में क्या होना चाहिए, बीच में क्या, क्या किसका जगह है, वो सब के साथ। दूसरा था लेटर, जो कि स्मॉलेस्ट यूनिट कहा जाता है किसी भी लैंग्वेज का। तो a letter is a written symbol. हमने लेटर के बारे में लिखा है कि एक लेटर जो होता है एक रिटन सिंबल होता है, लिखित संकेत होता है या सांकेतिक एक तरह से प्रतीकात्मक ये होता है ऑफ साउंड। ये किसको रिप्रेजेंट करता है? किसी साउंड को। अब सिंपली समझिए, कोई यदि सिंपल हम इतना बोल दें कि आ, लेटर जो है सबसे छोटी इकाई है, तो क्या हम मान लीजिए किसी को हम बोल बोल के खूब समझाएं, ए ए ए सब दिन भर जिंदगी भर उसको ए बोलते रहें, जब तक हम लिखेंगे नहीं कभी उसको समझ में आएगा क्या है ए। तो इसीलिए ये सांकेतिक लिखने के लिए यूज किया जाता है। तो लैंग्वेज यहाँ पर जो है बोलना तो ठीक है, लेकिन लिखना ज़्यादा यहाँ पर जो है उचित होगा। तो वही हमने लिखा है कि एक रिटन सिंबल होता है ये ऑफ साउंड, साउंड का एक रिटन साउंड या सिंबल जो रिप्रेजेंटेशन जो होता है उसी को हम लोग लेटर कहते हैं, चाहे वो कोई भी भाषा में हो, इन एनी लैंग्वेज। वही हमने हिंदी में लिखा है कि ध्वनि के सांकेतिक चिन्ह को ही वर्ण या अक्षर कहते हैं। उदाहरण के लिए चाहे कोई भी भाषा में जाइए आप, हिंदी में अ आ हो जाएगा, इंग्लिश में आप ए बी सी डी कह लें।
फिर है वर्ड। तो a word is a group of letters, इतना सभी कहते हैं कि ग्रुप ऑफ लेटर्स को ही वर्ड कहा जाता है। थोड़ा सा आप उसमें ऐड कर लीजिए that makes a sense. Sense मतलब समझते हैं ना, अर्थ होता है, जिसका कोई अर्थ हो, प्रॉपर अर्थ भी तो होना चाहिए। अब कुछ भी मान लीजिए हम अक लिख दें, इसका कोई मतलब नहीं है, ये निरर्थक शब्द हो जाएगा, एक अजीब सा शब्द हो जाएगा, तो इसीलिए ये उचित नहीं माना जाएगा। तो हम कहें तो that makes a sense, जिसका कोई अर्थ हो। वही चीज़ को हमने हिंदी में लिखा है कि वर्णों या अक्षरों के सार्थक समूह को ही शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए छोटे से छोटे शब्द को लिया गया है, जैसे आई हो गया, ए, ए का मतलब भी एक होता है, आई का मतलब भी मैं होता है, एन मतलब भी एक होता है, यानी कोई अर्थ जरूर होना चाहिए। उसके बाद sentence, a sentence is a meaningful arrangement, यह एक जो है सार्थक, एक सुव्यवस्थित, यहाँ हिंदी में लिखा गया है सुव्यवस्थित और सार्थक समूह को ही, तो वर्ड के समूह को ही हम लोग जो है सेंटेंस कहते हैं, जिसका कोई अर्थ भी हो और एक सही क्रम में हो, सुव्यवस्थित हो वो। अब मान लीजिए हम इज को इधर लिख दें, अर्थ बदल जाएगा, तुरंत बदल जाएगा अर्थ, हम सभी जानते हैं, इसीलिए उसका क्रम में भी होना उतना ही जरूरी है। और हमने इसके एग्जाम्पल में एक ऐसा सेंटेंस लिखाया है जो कि एक pangram है, हमने ब्रैकेट में लिख दिया है, वो pangram है a quick brown fox jumps over the lazy dog. तो इसमें pangram इसको क्यों कहा गया, इसके लिए भी हमने नीचे लिख दिया है pangram को डिफाइन करके कि ये pangram is a sentence. Pangram जो है एक सेंटेंस है that contains all the letters, जो सारे लेटर्स को कंटेन करता है, सारे लेटर्स होते हैं उसमें ऑफ English अल्फ़ाबेट। यहाँ पर चूंकि हम English अल्फ़ाबेट की बात कर रहे हैं तो उसी को हमने यहाँ पर लिखा कि किसी भी अल्फ़ाबेट के यदि सारे लेटर्स किसी में आ जा रहे हैं किसी सेंटेंस में, तो वैसे सेंटेंस को हम क्या कह सकते हैं, pangram कह सकते हैं। ये कुछ बेसिक बातें थी जो कि आपको जाननी जरूरी है।